देखेंगे हम लोग ब्लॉड है क्या और इसका सर्कुलेशन क्या है कि ब्लॉड कहां से कहां तक होता है अगर हम ब्लॉड की बात करें ब्लॉड है क्या ठीक है तो यहां डिसकर करें अगर हम लिखें कि वाट एज ब्लॉड इसका अंसर निगल कर आएका कि ब्लॉड एज दा हायली हायली एस्पेसलाइज्ट फ्लॉड कोनेक्टिव टिशू यह यह कनेक्टिव टिशू है इसकी और बात देखें तो इट्स सर्कुलेट इट्स सर्कुलेट इन सर्कुलेटरी सिस्टम शर्कुलेटरी सिस्टम यानि यह सर्कुलेटरी सिस्टम में सर्कुलेट होता है नेक्स्ट अगर इसके बारे में में बात और देखें तो it is fluid in nature, it is fluid in nature, यानि ये fluid इसका nature है, कि ये तरल पदार्थ होगा, चिपचिपा पदार्थ होगा, ठीक है, और ये connective tissue है, टीशु किस तरह का है, तो connective है, its color is red, ये color किस तरह का है, है red, due to hemoglobin, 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 ये hemoglobin के चलते, इसका color जो है, क्या है, red है, ठीक है, और hemoglobin पाया है, किस में जाता है, तो ये RBC में पाया जाता है, ठीक है, इस सब का हम detail समझेंगे, ये RBC क्या है, WBC क्या है, ठीक है, पहले हम blood शुरू किया है, तो blood में मुख्य रूप से hemoglobin ही पाया जाता है, जो RBC के अंतर गत पाया जाता है, और इसका pH मान जो होता है, pH value, pH value of hemoglobin जो होता है, वो होता है, 7.3 to 7.4, इसका correct value है, ठीक है, 7.3 to 7.4 pH value है, ये alkaline in nature होता है, है, alkaline in nature होता है, ठीक है, यानि छाड़ी होता है, अब अगर हम blood के बारे में पर रहे हैं, तो हम ये कह सकते हैं, कि study of blood, study of blood is known as hematology, hematology, यानि blood के अध्यान को हम क्या कहते हैं, the study of blood is known as hematology, उसको हम hematology कहते हैं, hemoglobin जो है, अब hematology का definition की बात करेगर, कि hematology कहते किसको हैं, तो हम कह सकते हैं, कि the branch of science, the branch of science in which deals with a study of blood is called hematology, आप लिख सकते हैं, अगर लिखना चाहें, तो hematology, हम आपको बता दिये, कि अगर blood का अध्यान करते हैं, blood के बारे में जनकाड़ी लेते हैं, तो उसे हम कहेंगे hematology, अगर ये लिखना चाहते हैं, इसका definition, तो आप आसानी से लिख सकते हैं, कि the branch of science in which, the branch of science in which deals with a study of blood is known as hematology, अगर हम composition की बात करें, कि इसका composition क्या है, composition क्या है, blood का, तो इसमें आपको मिलेगा plasma, और दूसरी तरफ मिलेगा आपको blood seal, दूसरी तरफ आपको मिलेगा blood seal, यह कह सकते हैं, कि एक तरफ आप plasma के बारे में पढ़ेंगे, कि plasma है क्या, और दूसरी तरफ पढ़ेंगे blood seal, यानि हम यहाँ दूसरे color से आपको दिखाना चाहेंगे, कि यहाँ अगर हमने blood लिखा, ठीक है, तो blood को मुख तरह से हम लोग दो भाग में बाढ़ सकते हैं, एक तरफ आएगा plasma और दूसरी तरफ इसका भाग आएगा blood seal, plasma की बात करें तो यह हमारे blood में percentage value 55% होता है, हैं, प्लाजमा के अंदरगत क्या-क्या होता हैं अगर इसके बारे बढ़े हैं में प्लाजमा के बारे में क्या-क्या होता है तो इसमें मुझे मुख जो मिले मिलेगा हाइड्रेट मिलेगा मुझे वाटर मिलेगा प्रोटीन मिलेगा और क्या मिलेगा इलेक्ट्रोलाइट मिलेंगे और बेटामिन्स मिलेंगे मिनरल्स मिलेंगे यह हुई आपके प्लाजमा का कंपोजिशन के वाट इस अप्लाजमा आप लेपेट्स कार्वोहईड्रेट्स वाटर प्रोटीन एलेक्ट्रोलाइट्स अब आते हैं ब्लॉड सेल ब्लॉड सेल की बात करें ब्लॉड सेल में मुखरूप से आपको तीन चीज़े मिलने वाली है जो मैं आपको बता दूँ आर बीसी डबलॉ बीसी और तीसरा होगा जो वो होगा आपका प्लेट्लेट्स अब इसके बारे में एक ही करके हम डीटियल अध्यान करेंगे कि आर बीसी क्या है डबलॉ बीसी क्या है और प्लेट्लेट्स क्या है इनके बारे में हम लोग बिस्त्रित अध्यान करेंगे कि यह है क्या आए हम इसके बारे में फिर से आपको डीटियल समझाते हैं पहले तो हम इन सबको जानने से पहले सबका हम लोग नार्मल वैलू समझते हैं कि नार्मल वैलू आखिर होता क्या है किसका किसका तो भाई आर बिसी डबलो बिसी और प्रेट्रेट्स का नार्मल रेंज क्या है इसका नार्मल जो रेंज है नार्मल रेंज अफ आर बिसी इसक का नर्मल रेंज जो है यह 4,000-11,000 यह इसका अप्रॉक्स नर्मल वैलू है कि हमारी बोड़ी में डवलू बसी जो है वाइट ब्लॉड सेल है यह 4,000 से लेकर 11,000 तक पाया जाता है अगर हम नर्मल वैलू प्लेट्स की बात करें कि प्लेट्स का नर्मल वैलू क्या होता है तो हम देख लेते हैं कि इसका अनधर नेम क्या है है अनधर नेम क्या है मुठ को भूट है कि हुश्य थिया कोई बात नहीं अभी हम लोग समझते हैं समझना जरूरी है कि अब हम बात करें कि अनधर अगर हम यहां आपको एक और लाइन ड्रॉ करके यहां दिखाना चाहें कि इसका अनदर नेम क्या है सबका ठीक है यहां दिखें अगर हमने आर बीसी इसका आप एक नाम तो जानते हैं रेट ब्लॉर्ड से यह असानी से आपको पता है एक और नेम आप जानी है इसको जो मेड साइट ब Guess का मतलब होता है और कर्पशल स्का मतलब ही क्मदैने ऐसा नहीं कि कुष और समझेंगे इसका मतलब ही और समझेंगे फिर या। डबलीबिशी डबलीबिश्जी क्या तो डबलीबिशी कि है कर बात करें हम की में कि डबलीबिशी ह resposta उब तो लुको साइट देखो साइट इसमें भी आ रहा है साइट इसमें आ रहा है लुको का मतलब ही होता है वाइट और एरिथ्रो का मतलब ही होता है रेड और एक अनदर जो बलड है आपका प्लेटलेट्स प्लेटलिक्स का मतलब होता है थ्रम्बोसाइट यानि आपने यहां देखा RBC, WBC और प्लेटलिक्स का अनधर नेम इसका अनधर नेम भी है अब और अब को बताते हैं कि यहां जो अपको हम पढ़ाःते प्रोटीन के बारे में मुखरुम से और यहां एक तरणन में देख लेते हैं कि प्रोटीन के अंदर रगत क्या क्या पाए जाता है अच्छे प्रोटीन हम परसे प्रोटीन में गुप से हम फिर एक एक डीटिल हम चलेंगे कि किसमें क्या क्या rice т. फिर पारेंगे ब्लॉट Κा तो प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन वे मुकरव से हमको मिलता है अल्बूमीन अब आल और दूसरे ठीए पायजाता और धॉसरे प्रोटीन सैंने अ घुट के मैजम स्कंडने कर दोब 節目 स excel अगर जिस बंदे में ब्लाड नहीं हो रहा है इसके सरीर से कहीं से कटने के बाद بलॉड कंट्रिन निकल रहा है तो उसको हम ही मोफिलिया का सिकार मानते हैं कि वो बंदा ह ही मोफिलिया से ग्रस्त हो गया है चलिए दачते हैं अब डबलू बीसी जो है वो डबलू बीसी भी एगेन दो भाग में डिभाइड रहता है एक ग्रेनिलो साइट और एक ग्रेनिलो साइट डबलू बीसी की बात करें तो डाबलू बीसी जो होता है ये दो भाग में एगें डिभाइड रहता है एक को हम का सकते हैं ग्रेनियूलो साइट यानि जिसमें ग्रेनियूल्स हो ग्रेनियूलो साइट ग्रेनियूलो साइट और दूसरे वाले की बात करें अगर तो यह हो जाएगा और ग्रेनियूलो साइट केवल ए लगा देना आपको और ग्रिनलो साइट यहाँ आप देखें कि WBC जो है again carry कर रहा है दो भाग में एक ग्रिनलो साइट और एक ग्रिनलो साइट फिर इसकी और डेटेल्स आएं कि सॉरी थो राइस को ठीक कर लिग गया यह है कि अगर हम बात करें डबलू मिश्य में अभी हम देख रहे थे ग्रेनुलोसाइट और एक ग्रेनुलोसाइट की बात करें अगर कि ग्रेनुलोसाइट में क्या-क्या पाया जाता है ग्रेनुलोसाइट प्रिलोसाइट की बात करें इसमें हम देख सकते हैं निट्रोफिल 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 मिलेगा और इसमें क्या मिलेगा इसमें निट्रोफिल के साथ आपको मिल जागा इसमें इसनोफिल फिर आपको मिलेगा बैसोफिल यानि हम कह सकते हैं कि ग्रिनलोसाइट में तीन और तरह के तत्तों पाए जाते हैं एक का नाम है नूट्रोफिल, इस्नोफिल और बैस्टोफिल अगर हम एक ग्रिनलोसाइट के इसमें दो ही तरह के पाए जाते हैं एक का नाम है लिंफोसाइट और दूसरी का नाम है monocyte यहनि हम कह सकते हैं lymphocyte और monocyte as the troop runs up a granulocyte and there are the three parts neutrophil, snophil and basophil are the type of granulocyte अब हम पढ़ना शुरू करते हैं कि function of blood blood का function क्या क्या है function of blood यानि blood का मुख रूप से काम क्या क्या है blood का मुख function क्या क्या है बारी बारी से हम आपको बताते चलते हैं एक एक point wise आपको हम बताते चल रहे हैं कि इसका main function क्या क्या है पहला हम देखेंगे कि carry o2 carry करी करता है यह लॉंग टू टू तो टीश्टू और शेल यानि यह उक्सिजन को करता है कहां से लंग से टीश्टू और सेल में जितने सारी कोशिकाये और उट तक है हमारी वड़ी में उन सबके पास पहुंच आने का काम करता है कौन ब्लड उसके बाद देखें और फिर इस करी करता है क्या इसी ओटो को करी करता है टीशू और सेल से टीशू या सेल इसे लेकर कहां पहुँचाता है फिर लंग्स पे पहुँचाता है ठीक है नेक्स इसका वर्क जो है आप रेगूलेशन आफ वाटर यानी पानी के वाइलन्स को यह हमारे सरीर में मेंटेन करता है आगे ये हमारे body के temperature को भी maintain करता है यानि regulation of body temperature यानि body temperature को भी maintain करने का काम कौन करता है blood करता है और क्या क्या करता है भही तो ये hormones का transportation भी करता है यानि एक जगा से दूसरे जगा ट्रांसपोर्ट करना तो हम इसको भी लिख सकते हैं कि ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट आफ हार्मोंस data यहằng को एक जगे से दुसरे जगा तरांसपोर्ट करता है दूसरा लिख सकते हैं नेक्स यह करी करता है बेटामिंस और अंड साल्ड को कैरी के वटामिंस एंड शाल्ट्स यानि फिटामिन्स और साल्ट्स को करी करता है और भाई क्या क्या करी करता है यह करी करता है शोडियां पोटैसियम और कैलसियम को भी करी करता है इसके साथ और भी हैं मिनरल्स उन सब को भी यह करी करने का काम करता है कि और देखिए और क्या क्या करता है also maintains acid base balance यह सबसे main बात है कि हमारी body में acid base जो है acid का balance maintain करता है तो लिख सकते हैं also maintain acid base balance acid base balance को maintain करता है और भई क्या करता है तो बेकार की चीजों को हमारे सरीर से बाहर करता है तो इसके लिख सकते हैं excretion excretion of waste product यह बेकार की चीजों को हमारे सरीर से बाहर करता है और एक अंतिम एक और लिख लेते हैं कि यह nutrition का भी काम करता है nutrition लिख सकते हैं कि transport of of अब्जर्वड फैटी असीड अब्जर्वड फैटी असीड amino acid and glucose bloods है glucose को भी carry करने का काम करता है यानि एक जगा से दूसरे जगा ले जाने का काम करता है यहां तो हम पढ़े कि blood का function क्या है blood क्या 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 करता है भई तो o2 को lungs से tissue में पहुंचाता है और tissue से पुना कहां पहुंचाता है lungs में पहुंचाता है फिर देखे कि यह water का regulation करता है maintain करता है पानी की हमारे सरीड में उसके बाद body temperature को भी maintain करने का काम करता है transport करता है एक जगा से hormones को दूसरी जगा ले जाने का vitamins और salt को भी carry करता है sodium potassium और calcium जो है इसको भी carry करता है हमारे सरीड में also maintain acid base balance को maintain करता है विकार की चीजों को हमारे सरीड से बाहर निकालने में मदद करता है और nutrition में भी काम करता है amino acid हो गया fatty acid हो गया और glucose के absorption में भी मदद करता है ठीक है उनको absorb करने में मदद करते हैं अब आते हैं हम लोग क्हें इसके बारे हम पढ़ते हैं कहिंओ है क्या हमो ग्लोबन तो इसके बारे में अगर पढ़ते हैं तो this 95 नचिसमीं जो ग्लोबीन, they are composed by two Greek word, हम and ग्लोबीन, हम means, हम means iron, the meaning of हम, iron, ठीक है, यानि हम का मतलब ही होता है, iron, and ग्लोबीन का मतलब होता है, प्रोटीन पार्ट, प्रोटीन पार्ट, लग रहा है, मेरा ये, कलम धुखा दिया, क्या जी भी, चल नहीं रहा है, प्रोटीन पार्ट हो सकता है, इसे भी ठंडा लगा हो, चल नहीं चल रहा है, कोई बात नहीं, हम में स्कीज का स्तमाल कर सकते हैं, ये हैं प्रोटीन पार्ट, तो आपने देखा, कि हम ग्लोबीन is composed by two Greek words, हम एंड ग्लोबीन, हम is, हम in the meaning of iron and ग्लोबीन, it means protein part, चीक है, इसको हम और कह सकते हैं, कि ये, रिस्पाइरेटरी पिगमेंट है, क्या भाई, रिस्पाइरेटरी पिगमेंट है, कौन हम ग्लोबीन, और इसका कलर जो है, वो, रेड है, ड्यू टू हम ग्लोबीन, और ये कंटेन करता है, इस कंटेन ग्लोबीन, प्रोटीन, वेज, कोगुलेटिड ब्लॉड, यानि ये ब्लॉड के कोगुलेशन में, मदद करता है, ठीक है, आगे देखें, अगर ब्लॉड में, कमी हो गई हिमोग्लोबीन की, हिमोग्लोबीन की, अगर हमारे सरीर में कमी हो गई, तो ये एक बीमारी उत्पन कर देता है, इस अकारेडिजीज, इस नोन ऐस अनेमिया, एक बीमारी उत्पन करता है, अगर हमारे सरीर में किसकी कमी हो गई, हिमोग्लोबीन की कमी हो गई, तो हमारे सरीर में एक बीमारी उत्पन करता है, जिसका नाम है, क्या अनेमिया ठीक है अब हम बता दें कि हमोगलोबीन जो है वो उसका नर्मल जो मॉलिकुल्स हैं हमोगलोबीन में वो 200-300 मिलियन नर्मल भेलू है ठीक है यानि एक हमोगलोबीन ऐसा कह सकते मॉलिकुल्स की संक्याइक हमोगलोबीन में बहुनमल इतने पाज़ा थे दो इसे के आसपस पस्वास जो और RBC का जितना वेट होगा जितना सारा वेट होगा उसका 33 परसेंट जो होता है वो हमेशा हेमोगलोबीन होता है यानि कह सकते हैं कि तो हीम पार्ट अफ हेमोगलोबीन में 33% हेमोगलोबीन पाया जाता है यह हम लोग देख रहे हैं क्या हेमोगलोबीन के बारे में मीन बात पर रहते हैं कि हमोगलोबीन क्या क्या है इसके बाद अगर इसकी फंक्सन की बात करें कि हमोगलोबीन का फंक्सन क्या क्या है तो यह क्या करता है तो ऑक्सिजन को कैरी कर करते हैं फिर वही बार टी सुर्ट कि तराफ कि लंग त्यौक की तराफ और टीस्व से पुना लंग के طरफ मदद करता है और क्या करते São भी करता है फंक्सन की बात करें कि तो है कि हमोग्लोबीन क्या है अगर हम इसके बात कर लें function क्या क्या है तो इसका mean function जो एक तो आप समझ गया कि oxygen को आधान परदान करता है tissue से lungs की तरफ और lungs से tissue की तरफ तो इसकी भासा लेकिने की कोई ज़रूत नहीं है acid base को maintain करते हैं हम short में लिखते चले जाते हैं कि acid base को maintain करने का काम करता है और भाई क्या करता है तो source of यह bilrobin निकालने का काम करता है यह कह सकते हैं कि formation of bilrobin यह bilrobin बनाता है ठीक है यह कहने का मतलब bilrobin कब बनता है जब hemoglobin टूटता है ब्रेक होता है ता बिलrobin बनता है और इसमें और दूसरा अगर बात करें कि hemoglobin का जो color है यह बार-बार चर्चा में आ रहा है कि hemoglobin का color जो है वो red होता है यह due to homoglobin इसमें और ज्यादा कुछ आप समझ नहीं सकते हैं इतना बहुत कफी है इसके लिए हिमोलाइसीश एक word आता है हिमोलाइसीश यहाँ जैसे तूटने की बात आ गई है तो हिमोलाइस loot है हिम जो होता है इसका मतलब होता है blood और lysis का मतलब होता है destruction lysis की बात करें अगर कि lysis क्या है what is the meaning of lysis इसका मतलब यह होता है destruction destruction यानि टूटना इसकी हिंधे मिनिंग अगर बात करें तो टूटना breakdown हो जयना अलग-अलग हो न इसका मतलब यह होता है यह कर सकते हैं कि hemolysis is disordered in the blood in which escaping of hemoglobin from RBC इसके बारे में हम यह समझ सकते हैं कि RBC से hemoglobin का नश्ट होना ही क्या कहलाता है हमोलाइसिस कहलाता है फिर से हम आपको दो रादें आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि hemolysis is the disordered in blood in which escaping of hemoglobin from RBC यानि RBC से hemoglobin का नश्ट हो जाना बरबाद हो जाना उनके order से हट जाना भी क्या कहलाता है हमोलाइसिस कहलाता है अब हमोलाइसिस जो है यह क्या कर सकता है हमोलाइसिस के बारे में और बात करें तो हमोलाइसिस में result from the defects defects within the RBC और from a poisoning infection यह poisoning infection भी कर सकता है यानि blood transfusion में भी अगर mismatch हो जाए वेन वे transfer blood one person to another person अगर उसमें blood mismatch हो जाए तो भी क्या हो सकता है hemolaisis हो सकता है यानि हमोलाइसिस के चलते यानि जब hemolaisis होता है इस condition में एनेमिया होता है यानि ब्लॉड के टूटने के चलते अगर एनेमिया हो रहा है तो इसको हम कह सकते हैं हेमोलाइटिक एनेमिया का टाइप है हेमोलाइटिक एनेमिया अगर आपसे कोई पुछता है कि Hemolatic Enemya क्या है तो आप कर सकते है कि यजब Blood क्या हो रहा है डिस्टरक्ट हो रहा है तूट रहा है हमारे सरीड में और उसकी चलते ज़ो Enemya उत्पन हो रहा है खुन की कमी जो हो रही है उस Enemya का Name जो है वो Hemolatic Enemya है और ये हो सकता है drugs और toxins के चलते भी, यह रिजन में बात आया, तो 2-3 reason मिले एक तो यह कि अगर blood mismatch कर गया, उसमें भी hemolysis होगा, infection होगया, उसके चलते भी हो सकता है, अगर हमने कोई drug ले ली, दबा ले ली, या कोई toxins खा गया, कोई जहडिला पदार्थ खा गया, तब ही हम Nolysis होने लगेगा, अब आते हैं Hemoglobinometer क्या है, इसके साथ ही बात कर लें कि Hemoglobinometer क्या है यह एक Dasuk है एंस्ट्रूमेंट है, जो here कि Hemoglobin dobrze क्या है लाट कि Har variant करता है क्या कि Hemoglobin के सब्सक्राइब आकम कितना क्या है इस बात को बताने का यह instrument है जिसको कहते हैं Hemoglobinometer इसके बारे में अगर हम ज़्यादा डेटेल अध्यान करें तो यह कह सकते हैं कि measurement of Hemoglobin of the amount of oxygen carrying capacity in the blood यानि oxygen carry करने की छमता क्या है इसमें इस बात को बताने का जो instrument है उसको ही कहते हैं हम Hemoglobinometer यानि normal Hemoglobin condition express जा इसको हम express करने की बात करें तो ग्राम प्रती ग्राम प्रती डियल में करते हैं कि कितना है यानि इसको और अच्छे से समझें अगर तो 14.3 ग्राम डियल जो होता है यह इक्वाल होता है हंडेट परसेंट होमोगलोबिन के यानि इस भी परसेंट अगर हंडेट परसेंट हो मतलब क्या 14.3 पर ग्राम डियल है जो आप इस भी का परसेंटेज दिखते हैं कि इसका नर्मल हम यह कर सकते हैं कि इसका परसेंट हैं तो 14.3 पर ग्राम डियल है यानि पर डियल में होता है ठीक है वाई यह हमोगलोबिन का नर्मल रेंज हम आपको बता दें कि नर्मल रेंज क्या क्या होता है यह पीज भाई मेरा बहर चुका है इस पहड़ा दें दूसरी पेज पर हम बात करते हैं कि हमोगलोबिन का है हमोगलोबिन का भी हम नर्मल रेंज पढ़ेंगे इन मेल यानि पूरुसों में इसकी कितनी होते हैं नर्मल तो यह 13 से लेकर 13 to 18 ग्राम पर डियल होता है इन फीमेल की बात करें इन फीमेल तो इसमें जो होता है यह 11.5 to 16.5 ग्राम पर डियल 4 डेसलीटर होता है इन चाइल्ड की बात करें अगर कि चाइल्ड में कितना होता है तो 11.5 to 13.5 ग्राम पर डियल होता है ज्यादा होना चाहिए इसमें 16 से भी ज्यादा होना चाहिए बच्छों में हमोगलोबिन की मातरा ज्यादा होती है और और पाद करें रहें रहे हैं यूबर्ड की बात करें में ठीक है और उसका normal value क्या है अगर ये था हम क्या पढ़ लिए है हमोगलोबीन के बारे में पढ़ लिए कि normal value क्या है अब अगर हम बात करें कि हीमोगलोबीन जो है वो करता है और वह किस तरह है करता है अब देख लेती हैं कि हिमोगलोबीन अगर हमारे सरीण में कम हो जाए हम हम इसे कैसे पता करेंगे jean है कि डीसमेंट ऑफ हमोगलोबीन है चाई हम जाया हमारे में तो क्या करिज़ट हो सकता है तो पहला तो कंडिशन आता है कि various type of various type of anemia यानि तरह तरह के anemia हमारे सरीड में हो सकते हैं और blood loss चाहे जिस condition से हो जाए चाहे वो ट्रामेटिकल एंजोडी हो जाए सरजड़ी के चलते हो जाए या bleeding हो जाए intestine से यानि clone से bleeding अगर हो जाए उस condition में भी hemoglobin घट जाएगा परासाइटिक इंफेक्शन मौसली माल लिजे किसी को malaria हो गया यानि हमोलाइटिक एनेमिया हो गया malaria में तो उस condition में भी hemoglobin क्या हो जाएगा कम हो जाएगा kidney disease में भी क्या हो जाएगा hemoglobin की संख्या कम हो जाएगी जैसे माल लिजे इर्यथ्रोप्यटीन हो गया किसी को इर्यथ्रोप्यटीन डिफिसेंसी यह kidney disease में आर्वेसिट हो गया तूट गया उसके चलते भी हो गया poisoning अगर है poisoning अगर वाली बात है तो उस condition में भी क्या होगा hemoglobin की संख्या घट जाएगी हमारे सरी में मल्किनीट्रिशन हो जाए यानि में कमी हो जाए फॉलिक एसीड की की डिफिसेंसी हो जाए तो उस condition में क्या कहेंगे Decreстьment of Hemoglobin का कम हो जाना आप नर्मल रिंज की बात करें कि नर्मल हीमोग्लोबिन का जो रिंज होता है Sb1, Sb2 और SbF1 जो होता है SbF1 का मतलब यह फिटस में होता है SbA1 की बात करें तो इसका यह 97% होता है SbA2 जो होता है यह 2 से 3% होता है ठीक है और SbF1 F1 मतलब हिटस हेमोगलोविन यह 1 से 2% होता है और SbF1 एक और बात जालेज़े SbF1 जो होता है यह convert हो जाता है किसमें SbA2 में यह convert हो जाता है after 4 और 6 मन्थ after 4 and 6 मन्थ यानि बच्चे में पाय जाने वाली संक्य Sb इतना है लेकि 4 या 6 महिने बाद यह convert हो जाता है किसमें SbA2 में convert हो जाता है अब हम परहेंगे abnormal hemoglobin यानि hemoglobin abnormal हो जाए तो उस condition में क्या क्या होता है तो अगर abnormal हो जाए करें in abnormal hemoglobin the structure of amino acid chains are changed composed to normal यानि normal जो chain होना जाए उस chain से क्या हो जाता है abnormal हो जाता है जिसको हम क्या करते है abnormal hemoglobin abnormal hemoglobin की type की अगर बात करें कि किस type का होता है तो SbS हो जाता है SbC1 SbD1 और SbE हो जाता है बहुत सारे हैं यानि hemoglobin S करें it occurs mainly in tropical Africa also middle middle it's Indian past truck टड़की टड़की among the American Negro Black यानि उन लोगों में यह सब पाए जाता है इसमें glutamic acid जो होता है वो बनना शुरू हो जाता है glutamic acid replace हो जाता है किसी दूसरे amino acid के जगह पे जिसको हम क्या कहते हैं वेलाइन कहते हैं hemoglobin की बात करें C1 को तो इस आकर वेस्ट अफेरिकन वेस्ट यह हम लोग ज्यादा detail में जा रहे है ज्यादा deep में जा रहे है आपको इतना deep जाने के ज़राद नहीं है आपके वहल यह समझे hemoglobin है क्या फिर अगर इसमें बात करें आगे हम कि pigment क्या क्या होता है oxy hemoglobin में ठीक है carboxy hemoglobin में met hemoglobin में स्राइमेट hemoglobin में और salt hemoglobin में अगर इसमें बारी बारी सी बात करें कि oxy hemoglobin में जो hemoglobin pigment जो होता है hemoglobin pigment इसकी अगर हम बात करें तो इसमें oxy hemoglobin oxy hemoglobin इसमें एफी फ्लस ब्लस यानी आईरन के मातल इसमें अधिक रहता है अगर carboxy carboxy hemoglobin की बात करें तो इसमें जो होता है sp percentage के साथ co2 रहता है कर्बनाइक साथ ही रहता है mate hemoglobin की बात करें अगर मेट हेमोग्लोबिन की बात करें तो इसमें जो होता है फेरी साइनाइड रहता है इसमें क्या रहता है फेरी साइनाइड रहता है अगर साइमेट की बात करें साइनमेट हेमोग्लोबिन तो यह होता है इसमें रेड ब्राउन इन कलर के साल्ट हेमोग्लोबिन सबसेंग प्लस सबसेगे मेंट है कि दिस एन हेरिटेटेडीजिस मतलब वन जैनरेशन तू आजगेशन वैसा बिमाडी जो एक जैनरेशन से दूसे जैनरेशन में गमन करता है in which there is an abnormality in the production of hemoglobin that means sickle cell anemia चुक्छे हैं और यह होते कितने हैं दू तरह करते हैं homozygous और heterozygous homozygous का मतलब होता है जो एक समान हो और hetero का मतलब जो अलग हो भीन भीन हो चुक्छे हैं कि अब है कि हम आपको आगे और पढ़ा देते हैं यह थोड़ा ज्यादा डेटिल इतना हम आपको नहीं ले चलेंगे आई हम आपको आर्वेसी पढ़ा देते हैं जो ज्यादा और पढ़ते हैं हम लोग आरविशी के बारे पढ़ लेते हैं फसकता में काम एक और सब्लबात करें हम लिए आप है अने लिए सिदिसacağना नेम चैन tätä यह था यह था साइट था रेट बलॉर्ट सेल था यह यह भी एक अगर इरिथ्रो साइट की बात करें तो यह ग्रीक वर्ड है इरिथ्रो और प्लस साइट इरिथ्रो का मतलब भी होता है रेड और साइट का मतलब होता है सेल यह कह सकते हैं कि यह एरिथ्रो साइट जो होता है यह इस में बार बार चरसे में आ रहा है कि जाता है हम उत्वे से गज्टें होमगलोबिन कहते हैं कि यह सेप को अगर बात करें तो सीप इसका की आख तरerson होता है और और पाई कन की होता भूटा है ने इन चाहिव मैश्यूर आर्वेशी में नुकलियस की जगह पर क्या पाया जाता है अब रेस्पारेटरी पिगमेंट कहते हैं क्या कहते हैं तो रेस्पारेटरी पिगमेंट किसको हीमोगलोबीन को कहते हैं हीमोगलोबीन को रेस्पारेटरी पिगमेंट कहते हैं ठीक है नॉर्मल अगर नॉर्मल तो पहले हम पढ़े हैं फिर भी देख ले रहे हैं यह 4.5 से लेकर 5 मिलियन और क्यूविक एमेम पाया जाता है ठीक है और इसका स्थिंतिसाइज कहा होता है यानि आर बेसी जो है यह बनने का काम कहा होता है तो यह लॉंग बून ठीक है और बून मैरो में कहा बनता है तो बून मैरो में यह बनता है कौन गाल नांग बॉन के साथ में भी बनता है ठीक है फ्लैट बोन में भी बनता है ध्या है रबीजी यह बनने का काम कहा होता है यह अब समझे इस ज़ह बार बात करें कि इसका लाइफ ऐस पां कितने दिनका होता है आर वीजी का है कि रूठ गया कलम चलिल नहीं रहा है लाइपस पाँज जो है यह 120 देज का होता है अप्रॉक्सिमेटली यह 120 देज जिंदा रहता है ठीक है है डाइमेटर की बात कर लें के डाइमेटर अफ आर वी जो होता है चुकि diameter क्यों तो circular होता है तो diameter की बाद आ जाएगी और diameter होता है 7μm rbc का diameter के बाद करें तो यह 7μm हो जाता है अब अगर हम बात करें rbc का function क्या क्या है function of rbc अगर हम देखें function of RBC इसका मुख्य काम क्या-क्या है तो पहला तो आया वही कि O2 को ये carry करवाना lungs to क्या? lungs to tissue और tissue to lungs ये carry करने काम करता है करी करता है यह और क्या क्या करता है करी क्या करता है तो यह enzymes को करी करता है और किसको करी करता है यह vitamins को करी करता है हर्मोन को करी करता है ठीक है acid base balance को maintain करता है acid base balance को maintain करता है ठीक है और क्या करता है यह body temperature को control करने काम करता है nutrition को carry करता है blood pressure को regulate करने का काम करता है यानि maintain करने का काम करता है अगर आर बेसी तो भाई इतना काम करता है अगर घरबर हो जाए यानि हम यह कर सकते हैं कि disorder of आर बेसी डिसर्डर में हो जाए तो यह क्या क्या कर सकता है कि पोलीज यह condition दो क्रेट कर सकता है पोलीज साइथेमिया और एनिमिया दो क्रेट कर सकता है अगर इसका बैलेंस घरबर हो जाए यह कर सकते हैं दिस ओरडर अफ आर बेसी में अकर्स इन दफ फॉर्म आफ आइदर क्या क्या हो सकता है है दो ही चीज़ हो सकता है एक polycythemia और दूसरा एनेमिया अब समझते हैं कि polycythemia क्या है अगर condition abnormal हो जाए या rbc की संख्या क्या हो जाए इंक्रीज हो जाए बढ़ जाए ठीक है तो इस condition को ही हम क्या करते हैं पूली पूली का मतलब ही होते हैं ज्यादा चुकि अब मैं तुछे पढ़े पूलीगॉन पढ़े पूली का मतलब ज्यादा तो पूली साइथेमिया यह क्रियेट कर देता है ठीक है और इंक्रीजमेंट इसकी संख्या बढ़ा देता है क्यों भिसकोसिटी के चलते हैं ठीक है भिसकस ही नेचर तो यह है ही और क्लॉटिंग फेक्टर ज्यादा करने लगता है और इसके बारे में समझ सकते हैं कि दिस लेट्स टू दस रेबराल एंड्ट रि ऑटी ठ्रम्बोसीश यानि व्लाट यझा ख्लॉटिंग होगा इसमीं तो यह क्या कर सकते हैं वही तो क्atoreभ्राल ऑर सेवर्अले और ऑडी अरी अलट्रेंग फ्लाट्पोस यानि knowing होना शुरू हो जाएगा क्लॉटिंग बलाड अश्बी उ था इसे नीए करता कोड़नेरी आर्टी सवाट हो और करें यह वाली और आ्ट-र को सप्ञाइव क सप्लाई cities investir कि बारे में अगर और बात करें तो यह такую ब्रीन में सप्लाई देने का काम करता है कि और को सप्लाई को और यह कि समझे पूली की हो दिस्टब करेगा ज्यादा जंसंक्य करें ज्यादा इसका वह लुम बढ़ गया तो अब अने जुन आपने ईक बहुत बड़ा चैप्टर है या हुआ cran हम बता आ रहे हैं तो समझी लो हैं तो और हमिया है इनुन यह लेख सकते हैं लिगें हम A यह होता है एनेमिया के बारे में यह समझ सकते हैं कि एनेमिया इस दा कंडिशन इन विश रिडाक्षन इन दा क्वांटिटी अफ ऑक्सिजन कारिंग पिगमेंट हेमोगलोवीन इन दा ब्लॉड यानि ब्लॉड में हेमोगलोवीन का कम हो जाना इनेमिया कहलाता है ब्लॉड में हेमोगलोवीन का बढ़ जाना क्या कहलाता था पोलिसाइथेमिया और ब्लॉड में हेमोगलोवीन का कम हो जाना इनेमिया कहलाता है इसको और दूसरी समझ सकते हैं दूसरे डे डेफिशी एंसी आफ हीमोग्लोबीन ग्लोबीन इन दब लॉड नून एज अनेमिया निए ब्लॉड में हमोग्लोबीन के कंडिशन कम हो जाया तो हम क्या कर सकते हैं नेमिया कहेंगे इसको कर सकते हैं यह कमण डिजर्डर भी है कमण डिजर्डर है और क्या कर सकते हैं यह हेल्दी लोगों में आर्विशी के लेवल को क्या करता है कम कर देता है तब ही होता है क्या एनेमिया यानि हमोग्लोबीन की कमी के चलते हैं एनेमिया होता है और इसके चलते जो तकलीफ आएगी वह क्या क्या आएगा बोडी बिकम बोडी विकंप अब जिसके सरीड में हमोगलोबी नहीं हो चेरा पिला-पिला देखेगा तो उसका सरीड हो गया पैलल ठीक है पैसेंड जो होगा मरीज जो होगा वो टाइडनेस फिलिंग फिल करेगा तैड़नेस यानि थकान थकान महसूस करेगा उसको सांस लेने में लगए कि बहुत ज्यदा दम लगाना पर रहा है ब्रेटलेसनेस होगा उसको बार-बार सांस लेगा चुकिशिजन की डिमांड होगी और oxygen-caric pigment है क्या तो hemoglobin है तो बार-बार सांस लेगा कि जल्दी जल्दी सांस ले अब हम यहां से पढ़ सकते हैं कि एनेमिया मुख रूप से कितने तरक होते हैं ओंधियर बेसिस साइज यानि साइज के हिसाब से एनेमिया जो पढ़ रहे हैं एनाइमिया यह सॉड़ी यह होना जी होता है एनेमिया जो हम लोग पढ़ रहे हैं यह मुशली तीन तरक होता है कौन-कौन तो macrocytic macrocytic anemia macrocytic microcytic macrocytic anemia चुक्ष है और तीसरा जो हम लोग पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे नर्मोसाइटिक नर्मोसाइटिक anemia यह पूरे डिटील है आप वीडियो को देखते रहें तो आपको समझ में आ जागा कि यह सब है क्या अब पहले वाले की बारें बात करेंगे एक ही करके हम आपको सब के बारें बताएंगे macrocytic anemia क्या है macrocytic anemia क्या है और इसको अच्छे से और अच्छे समझाएं फिलाल हम जितना हो पा रहा है उतना ज्यादा अच्छे से अच्छे समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि यह page मेरा बहर चुका है आए हम दूसरे वाली page में बात करते हैं इसमें बात कर ले रहे हैं पहला वाला आपको हम क्या बताया थे यह बहुत हैं मैक्रोसाइटिक पताय थे मैक्रोसाइटिक एनेमिया इसके बारे में हम लोग टीटेल समझेगे कि Macrocytic Enemia है क्या इसमें होता क्या-क्या है यह ज़्यदा कुछ नहीं समझता है इसमें इसमें समझिए कि यह vitamins B12 और Folic Acid यह vitamins B12 and Folic Acid कर सकते हैं कि it is due to deficiency of vitamins B12 and folic acid इंदियर इंक्रीजमेंट रूल अफ आरवेसी प्रोडक्शन चुकि आरवेसी को बनाने में बेटामिन B12 और फॉलिक एसिड का अहम युगदान है जब इनकी कमी हो जाए लैकनेस हो जाए लैकनेस अब बेटामिन B12 और फॉलिक एसिड हो जाए तो उस कंडिशन में जो वो मेक्रोजाइटीक एनमिया क्यों कि इसमें B12 और फॉलिक एसिड की कमी हो रही है और कमी हो रही है तो इसके चलते हैं बलाड बन नहीं रहे है जितना बन ना चाहिए इसके चलते क्या होगा तो abnormality हो जाएगी किसमे तो RBC में इसलिए इसको क्या कहा जा रहा है RBC में abnormality हो जाएगी किसके चलते है vitamin B12 or folic acid की चलते है जिससे एक condition उत्पन होगा anemia जिसको हम कहेंगे macrocytic anemia दूसरी वाले के बारे में आ जाते हैं यह पहला आप देखें दूसरा आपको हम बताया थे क्या microcytic microcytic एक था macro और दूसरा था microcytic anemia microcytic anemia इसके बारे में हम समझाएंगे क्या है देखिए अब इसमें है कि अगर iron की कमी हो जाए ठीक है का सकते हैं कि it is due to deficiency of iron means iron deficiency anemia यानि इसको एक अनदर नेम से भी मिल गया हमको कि इसको कह सकते हैं कि iron deficiency क्या एनेमिया और यह condition chronic chronic infection में यह देखने के लिए मिलता है इसमें rate blood cell जो होता है वो small हो जाता है size उनका abnormality क्या हो जाती है small हो जाती है तीसरे के यानि मुक्रूप से आपके वाल यह रखिए याल कि अगर iron की कमी हुई तो तो मैक्रोसाइटिक अनेमिय होगा विटामिन B12 और फॉलिक असिट क्यू ही तो मैक्रोसाइटिक अनेमिय होगा और एक तीसरा बचा हुआ है जो उसके बारे तो यह देखिए हैं साइज में अगर इसके बारे में है कि इस करेक्टराइज बाई दा प्रजेंस अफ आर्ड ब्लॉड सेल्स अब नर्मल साइज से अगर यह एबनर्मल हो जाए ठीक है तो उसको हम क्या कहेंगे नर्मो साइटिक यहीं से आप याद रख सकते हैं ज्याद उसमें अगर नर्मल से अबनर्मल हो जाते हैं इस कंडिशन को क्या कहेंगे हम नर्मो साइटिक फिर कंडिशन वहीं यहां से उत्पन होगा चुके नेमिया है तब रिद्लेस्स होगी टैडनेस्स होगा लॉस अपेटाइट होगी यानि भूग की कमी होगी पैलल होगा देफिसियंसी एनेमिया और और क्या होता है मेगालोब्लास्टिक मेगालोब्लास्टिक एनेमिया चुक है है उसके बाद हीमोलाइटिक अभी पढ़े हैं हम लोग हीमोलाइटिक एनेमिया ऐनाइमिया यह उपर वाला में गलत लिखा गया है और प्लास्टिक एनेमिया तेक्या है उसके बाद है हीमोरेज एनेमिया हीमोरेज मतलब का ब्रेडिंग का हो जाना हीमोरेज जिक एनेमिया ठीक है सिकल सेल एनेमिया है यह साइसी होता है सिकल सेल एनेमिया इसके बाद आता है परणिस्यस एनेमिया परणिस्यस एनेमिया इतने सरा से एनेमिया आर और एपिसे सी मेगालोबलास्टिक एनेमिया हेमोलाइटिक एनेमिया अप्लास्टिक एनेमिया ठीक है उसके बाद है हेमोथार्मिक एनेमिया सिकल सेल एनेमिया सिकल सेल एनेमिया के बारे में टूल्स में जाद चर पढ़ना है और एक है परणिस्यस एनेमिया परणिस्यस एनेमिया अब सब करेंगे कि iron deficiency अगया हो रहा तो इसमें कंडिशन क्या क्या हो सकता है इसमें समझ सकते हैं यह कि इसमें कि वैसी एनेमिया बेलकुल आसान वासा में वैसी एनेमिया जिसमें कि कमी हो जाया किसी भी करान से किसी भी करान से कर सकते कि इन्विस टाइफ आफ एनेमिया डियर ऑर ट्रीटली इंटेट और किसी वी कारण वास अगर बलड में आईरन की कमी होती है तो उसको हम कहेंगे अब चाहे हैं वह चाहे वह बंदा कम खाता हो यह सरिल में बढ़ने की करिया कम हो रही यह यहां चाहेंगे अगास अग्र yaricop accent के बाल में देंविया के बारे में यह आप आ चाहेंगे रहें मेगालो ब्लास्टिक यहां वी सबू woven कि यह नेसेसरी है किसमें मेसुरेशन में अरेटरोसाइट्स के मेसियूर होने में बिटामिन बीटुएल्ब और फॉलेक असेद का अहम युग्दान है इसलिए हम यह कह सकते हैं कि फॉलेक इसीड जो है इन बहुत जरोड़ी है अगर निकी कमी हो रहे है तो मेगालो बलास्टिक एनेमिया होगा ठीक है अब आए अब पढ़ें हीमुलाइटिक एनेमिया का मतलब होता है कि अगर ब्लॉड का टूटना किसी भी कारण से इंजोडी हो गया इंफेक्शन हो गया मैलेडिया हो गया कुछ इसमें ब्लॉड टूटने का काम कर रहा है बार बार तो उसको केंगे हमुलाइटिक एनेमिया ज़्यदा हम इसके बारे में अंदर जाने良ज्वाण अफुर आप को heti कर रहा कि आपको हम बताएं कि है क्या क्या उप्लास्टिक एनेमिया इसके एक रहाडऴ औप्लास्टिक बॉन मैरो अगर आपका ठीक से काम नहीं कर रहा है क्यों बॉन मैरो में और बीसी बनना होता है यह हम बता है अगर यह सुपर सिजन कर जाए तो क्या हो जागा यह फिल्यूर हो जाए इस करेक्टराइज वाइद फैल्यूर अप लॉड अप्लास्टिक अनेमिया ठीक है दूस यानी सम्सीज़ ब्लॉड अगर लॉस चाहे एक्सिदेंटल केस में तुन में क्रॉनीक幫 में इस चलते जो एक हैस morte का हूं यह कहें यह सुनते हैं brain hemorrhage करना hemorrhage का मतलब क्या हुआ यानि bleeding का सरीर से ज़्यादा हो जाना hemorrhage यानि hemoglobin का बाहर निकलना ठीक है अब बात आता है sickle cell anemia क्या है sickle cell anemia के बारे में ये कर सकते हैं कि it can heredatory blood disease यानि ये एक generation से दूसरे generation में गमन करती है ये अफिर्कन है सम्टाइम्स सौधी अरबी और इंडिया में भी दिखा गया सिकल से एनेमिया के बारे में इसका character जो है किसका sickle cell anemia का it is characterized by the production of an abnormal type of hemoglobin known as sickle cell anemia यानि hemoglobin का abnormal size हो जाना abnormal size हो जाना क्या कहलाता है sickle cell anemia कहलाता है इसके बारे में और अगर समझ दें कुछ करें तो है कि there is no satisfactory treatment the highest maternity on the childhood but from patient me live on age of 62 70 years इसका treatment जो है इसको हो जाए ज्यादा दिन ठिकता नहीं है बट 70 बहुत हो कि खिच देता है कोई-कोई एंजान ज्यादा दिनों तक लेकिन इसका treatment होना जरूरी है इसके बाद आता है last time परनेसियस एनेमिया परनेसियस एनेमिया क्या है तो यह विटामिन B12 की कमी से परनेसियस एनेमिया होता है यह जरूरी है ठीक हैं यह कह रहा है कि इसर्फ फिर्शियस एनेमिया नार्वास सिस्टम इस एफ्यक्त परनेसियस एनेमिया नर्वास सिस्टम को affect करता है विटामिन की कमी के चलते होता है क्या परनेसियस एनेमिया यानि यह हम समझ सकते हैं कि इंटेस्टाइन में विटामिन B12 और फॉलिक एसिड का अब्जरप्शन नहीं अगर हो साई से तो भी हो सकता है अगर अगर कम हो जाए तो भी एक करेट हो रहा था और अगर बढ़ जा तो भी एक करेट हो रहा था एनेमिया देखे, हाइपो थार्मिक देखे, अगर ज़्यादा हो जा रहा है तो, कम हो जा रहा है तो एनेमिया देख रहे हैं, ठीक है, आइए नर्मल भलू अप समझ देते हैं, RBC का नर्मल भलू क्या है, मेल की बात करें, तो मेल में 4.8 से 5.8 मिलियन पर क्यूविक ठीक है फीमेल में जो होता है रवेसी वो होता है 4.2 से लेकर 6 million पर क्यूविक एट बार्थ जो होता है 6 to 7 million पर क्यूविक ठीक है इतना होता है रवेसी का अब हम लोग पढ़ेंगे Erythropoiesis क्या है यानि एर्थ्रोप्वाइसिस का मतलब होता है क्या आरबीशी का बनना यह गहान अध्यान चल रहा है एर्थ्रोप्वाइसिस यह क्या है एर्थ्रोप्वाइसिस कर रहा है कि यह भी एक ग्रीक वर्ड है इस कंपोजड अप्टू ग्रीक वर्ड फर्स्ट इस एर्थ्रोप्वाइसिस यह आरबीशी का बनना आई आज देखते हैं मज़दार है कि आरबीशी बनता कहा है और बनता कैसे है चाहिए कर सकते हैं कि इस प्रोसेस बाइज रीड ब्लॉट सेल्स और फॉर्म इस नोन आज रेथ्रोप्वाइसिस यह आरबीशी का बनना ही क्या कहलाता है इन दफेटस यह उम्में फेटस में से बच्चा एक दम बिल्कुल मा की गर में आता है इस रीड ब्लॉट सेल्स आ बनने सौरी ब्लॉट कहां बनता है इसकी अगर बात करें तो जगह है लीवर ठीक है एस्पलीन को कबरगाह भी कहा जाता है बॉन मैरो बॉन मैरो यह वो साइट है जहां पर आर्बेसी बनता है यह कब फेटस में जब बच्चे मा के पीट में होता है जब गर में होता है वोम में होता है तब उस कंडिशन में ब्लॉट कहां बनता है तो उस बच्चे के लिवर में बनता है इस्पलीन में बनता है और बॉन में बनता है में जो अजो अनुको यनि यहां तो बनने का काम यहां बनतो है ही इसके अलामे भी बनना सुरूब हो जाता है किसमें एस्ट जाता है ठीक Yeah, यह नीचे तक इसतरह से जाता है इसी में आपके त्रू और फॉस डितने सारे होते हैं इस तरह से इसमें झूलेडाते हैं। बोडी का इकलता वोन है कोलर वोन जिए स्को ब्योटि वोन भी कहते हैं जो हमारे सरीरे में हरीजन्टली है। ठीक है ऐग यही बोन है very necessary है development of RBC, RBC के develop होने में vitamin B12 और folic acid बहुत ही महत्पूर्ण रोल निभाता है, यह hormone which regulates the process of erythropoiesis known as the erythropoietin, अब एक word आया, erythropoietin, word क्या है, erythropoietin, T-E-I-N, erythropoietin, तो इसमें आया कि हार्मोन, वैसा हार्मोन जो क्या करता हो, regulate करता हो, किसको erythropoiesis होने को, एक process होने को, जिस protein को कहते हैं, erythropoietin, ठेक हैं, this hormone is, कौन हार्मोन भाई, तो erythropoietin एक हार्मोन है, जो erythropoiesis में, यहाँ है, erythropoiesis में मदद करता है, और यह हार्मोन से, create कहां से होता है, निकलता कहां से है, तो यह kidney से निकलता है, kidney से निकलता है, ठेक हैं, कौन हार्मोन भाई, erythropoietin, अब आईए हम आपको पढ़ा दें, stage of erythropoiesis, erythropoiesis बनता कैसे है, कौन-कौन सा stage है इसमें, बनने में, erythropo, यानि erythropo-site बनने में, कितने दिन लगते हैं, और इसके stages क्या क्या है, आईए अभी इदर new page और भी है, पढ़ते हैं अदर, क्या यह कह सकते हैं कि maturation क्या है, RBC कैसे mature होता है, maturation, क्या है, किसका, RBC का, तो इसका stage दिखिए क्या क्या है, pre-normo blast, pre-normo, pre-normo blast, और size समय इसका रहता है, 14 to 19 mu, pre के बाद जो है, यह आजाता है, नर्मो ब्लाष्ट, नर्मो ब्लाष्ट, ठीक है, और इसका size जो हो जाता है, 12 to 17 mu, उसके बाद है, reticulocyte, reticulocyte, ठीक है, reticulocyte, इसका size की बाद करें, तो 7 to 10 mu हो जाता है, उसके बाद करें, तो erythrocytes, erythrocytes, ठीक है, यानि erythrocyte आकर क्या हो जाता है, mature हो जाता है, यह हमारे blood में पाया जाता है, erythrocyte, यानि RVC, यहाँ complete हो गया बनना, जिसका size जाता है, 7.2 mu, ठीक है, और यह सब process होने में, कितना दिन लगता है भई, 4 days लगता है, यानि 4 दिन में यह process, done हो जाता है, RVC बन जाता है, RVC सबसे पहले, pre-normo blast बनता है, फिर normo blast बनता है, फिर क्या बनता है, reticulocyte बनता है, फिर erythrocyte बनता है, यानि यहाँ से, mature हो जाता है, अब इसको mature होने के लिए, requirement क्या क्या है, क्या क्या होना चाहिए, तो iron होना चाहिए, body में, iron की मतरब पर चूर होना चाहिए, copper का होना जरूरी है, copper हमारी body में, चाहिए vitamins चाहिए, vitamins चाहिए, और क्या चाहिए भई, vitamins है तो, minerals बिसासा चाहिए, और क्या चाहिए, प्रोटीन चाहिए यह इतने निसेसरी कुप्मेंट है जो हमारे बोड़ी में होने जरूरी है तब होगा अब देखिए अब आरबीसी जब अभी हेमोग्लोबीन एबनार्मल होगा तो पर रहते अगर आरबीसी एबनार्मल हो जाए यानि नार्मल कंडिशन से क्या हो जाए अबनार्मल कंडिशन में हो जाए तो क्या क्या हो सकता है तो देखिए दूही कंडिशन आ सकता है कब अबनार्मल अफ आरबीसी हो जाए अबनार्मल माइक्रो पाले लिख दे रहे हैं माइक्रो साइट्स अगर इसका साइज लेस देन शिक्स म्यू एम दूसरा मैक्रो साइज या तो बढ़ जाए या तो छोटा हो जाए मैक्रो साइट्स मोर देन या कि मोर देन आइन मिल्पिक्स का इसका नार्म कि थोया थे ये इसका नार्मल साइज होता है σबस्ता टू होता है अगर दिखें इससे कम हो जाएया है तोकि यह क्या हो सकता है cause of microsite क्या-क्या है तो various type of anemia various type of anemia अगर तरह-तरह का anemia हो जाए उस condition में इस बंदियों क्या हो सकता है microsites हो सकता है ठीक है dehydration हो जाए क्या हो जाए dehydration हो जाए तब हो सकता है iron deficiency anemia हो जाए तो iron भी आदाएगा और क्या हो जाए thalasmia हो जाए thalasmia जिसको करते है thalasmia हो जाए तो यह क्या है भाई तो thalasmia जो है यह hereditary disease है blood का hereditary disease है जिसमें protein parts जो होता है blood hemoglobin में वो क्या होता है abnormal होता है किसमें thalasmia में thalasmia यह condition है यह भी जिसमें क्या हो जाता है abnormal हो जाता है क्या hemoglobin abnormal हो जाता है cause और macrocity का cause क्या है भाई अभी तो यह cause देख रहे था किसका cause देख रहे था किसका micro का macrocity का इसका cause क्या है इसमें बात करें अगर liver disease हो जाए क्या हो जाया लीवर लीवर डीजिज हो जाया विटामिन B2L की डिफिसेंसी हो जाया था फॉलिक एसीड की डिफिसेंसी हो तब उस कंडिशन में क्या ने हो सकता है और इसमें मैक्रोसाइट में होता चोता चोता शोय जाता इसका किसका है अगर तर्फ में तो सेप में अगर क्या हो रहा है आर्बिव arguably क्लम आई क्या है अब नार्मल तो इसको एक और नामसे हम लोग जानते हैं इसको क्या goat करते हैं पिकलो साइट करते हैं प्वाइकलो पी ओ आई के आई लो सी वाइट पिकलो साइट करते हैं का जब अबनार्मल हो जाए क्या और वेसी जब अबनार्मल हो जाए देखो भाई मेरा इस भी पेंट चलना बंद कर कि चलिए ज़ल जली खत्म कर रहे हैं ठीक है आज यह किस दिन हम आपको यह सर पढ़ा देंगे पुरा का पूरा यह सर है क्या ठीक है यह सब्सक्राइब इसके पर रहे हैं तो इसके तुरांत बाद आ जाना चीए ठीक है फिलाल आपको हम डबलूबीसी का जो डबलूब्ली इसके बारे में कुछ बिता दें इसका नॉर्मल कंडिशन पहले आप नोट कर लें नॉर्मल कंडिशन जो होता है अगर चाइल्ड की बात करें हम कि चाइल्ड में कितना होता है तो यह दस हजार से लेकर बारह हजार क्यूबिक एमेम होता है एडाल्ट की अगर बात करें एडल्ट की बात करें ये 6000 से 8000 टू 8000 ठीक है नॉर्मल इसका जो रेंज होता है नॉर्मल पेंज जो होता है इसका किसका WBC का वो 4000 से 11000 होता है 4000 से 11000 ठीक है इसका मुख काम जो है चीफ फंक्शन के अगर बात करें तो इसका चीफ फंक्शन क्या क्या है हम पड़ाबट समझा दे रहे है चीफ फंक्शन इसका ये फैगो साइटोसिस है भई फैगो साइटोसिस अब फैगो साइटोसिस क्या है तो इसके अगल-वगल कोई अगर वायसा चीज आ गया जो हमारे सरीर के लिए खतरनाक है उसको क्या करते हैं लिगल जाता है इसी को कहते हैं फैगोसाइटीस क But रहे हैं कि हाई बाइस्वीन करता है किसके द्वारा कि Mmm करके सकते हैं कि तो डाब लो करता है यह क्या करता है हैं थकी करना ईसे बहुत जा रहा हु है लेकिन हम उतना पूं sap को नहीं है यह इसके आगे बहुत सारा कुछ है फिर किसी नेक्स वीडियो हम जब डालेंगे तो आप बना देंगे अप प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करिए और जहां-जहां मेरे से कर सके सुधार कर सके और आपको बेटर नॉलेज दे सकें बलाट के बारे में मैं उमीद करता हूं कि आपको अच्छा लगा होगा प्लीज सेयर कमेंट लाइक यह कुछ सफ दीजिए वदले में कुछ नहीं है विलाल बाइ इतना ही